नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम हमेशा की तरह जैसा कि हम डेली 10 क्वेश्चंस डेली लेकर आते हैं और वो क्वेश्चंस खास करके डिफेंस के एग्जाम्स के अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस होते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, भारत का राष्ट्रगान है। तो भारत का राष्ट्रगान कौन सा है? यहाँ पर दोस्तों काफ़ी लोग भारत के राष्ट्रगान और राष्ट्रीय गीत में कंफ्यूज हो जाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन हैं आपके, ऑप्शन ए हम होंगे कामयाब, ऑप्शन बी सारे जहां से अच्छा, option C Vande Mataram and option D Jana Gana Mana. तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी जनगणमन। तो यहाँ पर दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपको और क्लियर कर, करा देता हूँ। भारत का राष्ट्रगान को जो गाने में टाइम लगता है वो 52 सेकंड लगता है और भारत का जो राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, इसके लिए गाने के लिए जो टाइम लगता है वो 65 सेकंड लगता है। तो यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना, राष्ट्रगान गाने में जो टाइम लगता है वो 52 सेकंड और राष्ट्रीय गीत गाने में टाइम लगता है 65 सेकंड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, भारत का राष्ट्रीय नदी है। भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? ऑप्शन हैं आपके, option A Kosi, option B Yamuna, option C Ganga and option D है आपका ब्रह्मपुत्र। तो ऑप्शन यहाँ पर जो करेक्ट होगा आपका वो है ऑप्शन सी गंगा। भारत की राष्ट्रीय नदी गंगा है। नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं हम, क्वेश्चन नंबर थ्री, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। ऑप्शन हैं आपके, option A dolphin, option B है दोस्तों आपका कछुआ एंड ऑप्शन डी होगा आपका मछली एंड ऑप्शन डी है आपका इनमें से कोई नहीं। तो भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है दोस्तों डॉल्फिन। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है option A dolphin. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, भारत का राष्ट्रीय पशु है। ऑप्शन है आपके, ऑप्शन ए गाय, ऑप्शन बी हाथी एंड ऑप्शन सी होगा आपका बाघ एंड ऑप्शन डी है दोस्तों घोड़ा। तो भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है ऑप्शन सी बाघ। क्वेश्चन नंबर फाइव ले लेते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फाइव है, भारत का राष्ट्रीय गीत है। ऑप्शन है आपके, option A Vande Mataram, option B Jana Gana Mana, option C हम होंगे कामयाब एंड ऑप्शन डी है दोस्तों आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए वंदे मातरम। जैसा कि मैंने आपको अभी तीन नंबर क्वेश्चन में भी बताया था, जहां पर ये क्वेश्चन आया था भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है। तो भारत का राष्ट्रीय गान जनगणमन, जिसको गाने में लगते हैं हमें 52 सेकेंड, और भारत का राष्ट्रीय गीत है वंदे मातरम, तो जिसको गाने में हमें लगते हैं दोस्तों 65 सेकेंड।
तो अगर आप दोस्तों इस वीडियो की pdf फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से जाके इस वीडियो की pdf फाइल के लिए फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत का राष्ट्रीय फल है। भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए आम, ऑप्शन बी सेब, ऑप्शन सी अनानास एंड ऑप्शन डी होगा आपका नारियल। तो भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? ऑप्शन ए आम। भारत का राष्ट्रीय फल है दोस्तों आम। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, भारत का राष्ट्रीय खेल है। भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? ऑप्शन है आपके ऑप्शन ए शतरंज, option B kabaddi, option C football and option D होगा आपका हॉकी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी हॉकी। भारत का राष्ट्रीय खेल है हॉकी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत में सबसे अधिक कहाँ सौर ऊर्जा उत्पादन होती है? भारत में सबसे अधिक कहाँ पर सौर ऊर्जा उत्पादन होती है? ऑप्शन हैं आपके Kerala, option B Gujarat, option C Rajasthan and option D होगा आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का जो दोस्तों सही आंसर है आपका वो है ऑप्शन सी राजस्थान। भारत में सबसे अधिक सौर ऊर्जा राजस्थान में उत्पादित होती है। क्वेश्चन नंबर नाइन ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, भारत में पवन ऊर्जा का सबसे उत्पादक, सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है? भारत में पवन ऊर्जा का सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा राज्य है? तो ऑप्शन है आपके Tamil Nadu, option B Punjab, option C Madhya Pradesh and option D आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए तमिलनाडु। तो पवन ऊर्जा जो है वो सबसे ज्यादा तमिलनाडु में उत्पादन की जाती है। आज के वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में पवन ऊर्जा का विकास कब से प्रारंभ हुआ था? भारत में पवन ऊर्जा का विकास कब से प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन हैं आपके उन्नीस सौ नब्बे, ऑप्शन बी उन्नीस सौ अस्सी, ऑप्शन सी उन्नीस सौ सैंतालीस एंड ऑप्शन डी है दोस्तों आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए उन्नीस सौ नब्बे। भारत में पवन ऊर्जा का जो विकास हुआ था वो उन्नीस सौ नब्बे से हुआ था। तो ये थे हमारे आज के दस क्वेश्चंस। कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार।